हेलो एवरीवन, मैं हूं advocaterahulmishra और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप अपनी वाइफ के अगेंस्ट 340 CrPC की कार्रवाई कब कर सकते हैं। वो 340 CrPC की कार्रवाई करने की प्रॉपर स्टेज क्या है, सही स्टेज क्या है, वो कब करना चाहिए, कब नहीं करना चाहिए, किस स्टेज पर करना चाहिए, किस स्टेज पर नहीं करना चाहिए, यही आज मैं सारा का सारा आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन उससे पहले हर बार की तरह मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं या पहली बार आ रहे हैं, अभी तक आप लोगों ने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ एक हम्बल रिक्वेस्ट और है, अगर आप मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं लखनऊ, दिल्ली, इलाहाबाद में, या मुझसे आप टेलीफोनिक कन्वर्सेशन करना चाहते हैं या मेरे चैम्बर में मुलाकात करना चाहते हैं तो अपनी अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराकर आप आ सकते हैं। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जी हाँ, अपॉइंटमेंट शेड्यूल कराइए, फिर बात हो पाएगी, अदरवाइज टेलीफोनिक कन्वर्सेशन भी पॉसिबल नहीं होगी। चलिए हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, 340 CrPC की कार्रवाई कब करी जाती है? जब पत्नी झूठ बोल रही हो, झूठी हो, ठीक है। झूठी का तात्पर्य मेरा, उसने कोर्ट में जो है ना झूठे एफिडेविट दे रखे हुए हो और आपको चाहिए कि मतलब आपको उसके झूठ के लिए सजा दिलानी है, तो ऐसे में 340 की कार्रवाई कब करनी चाहिए, कब नहीं करनी चाहिए, यही सारी चीज़ें आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है 340 CrPC की कार्रवाई करने के लिए। जैसा कि आप लोगों का matrimonial विवाद होता है, आप सभी को पता है, वाइफ आपके ऊपर एलिगेशन लगाती है कि बहुत सारी मारपीट करी गई, मेंटल फिजिकल क्रूएलिटी करी गई, जो रियलिटी बिल्कुल भी नहीं होती है। और आप ऐसे में चाहते हो कि आपकी पत्नी ने आपके अगेंस्ट झूठे आरोप लगाए हैं और आपको इस तरीके से उन्होंने उसके ऊपर 340 की कार्रवाई करनी चाहिए। तो क्या ये स्टेज सही है 340 CrPC की कार्रवाई करने के लिए? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, ये स्टेज सही नहीं है 340 CrPC की कार्रवाई करने के लिए। तो फिर 340 CrPC की कार्रवाई करने के लिए कौन सी स्टेज सही होगी, वही मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कौन सी स्टेज आपके लिए सही होगी 340 CrPC की कार्रवाई करने के लिए। देखिए, 340 CrPC की कार्रवाई तब करी जाती है जब कोई व्यक्ति कोर्ट को गुस मिसगाइड करता है, झूठे एविडेंसेस देता है, ठीक है, मॉर्फिंग करता है, डॉक्यूमेंट्स टेम्पर करता है, इस तरीके की कोई भी जो डॉक्यूमेंट, एफिडेविट, कागजी पत्र जो कोर्ट में सबमिट में सबमिशन करता है, सबमिट करता है, जो कि गलत होते हैं, ठीक है, जिसमें वो सत्य छुपाता है, जो वास्तविकता से परे होते हैं, तो उस कंडीशन में आप उसके विरुद्ध 340 CrPC की कार्रवाई कर सकते हैं। अब मान लीजिए आपकी पत्नी MBBS MD है और उन्होंने मेंटेनेंस करने के लिए खुद को जो है नो सिंपल ग्रेजुएट दिखा दिया, या आपकी वाइफ MBA है, उसने सिंपल अपना अपने आप को MA दिखा दिया, या क्योंकि प्रोफेशनल डिग्री वाइफ ने अगर ले रखी है, हाईली क्वालिफाइड है, तो वो मेंटेनेंस के लिए एंटाइटल्ड नहीं है, लेकिन वहां पर उन्होंने मेंटेनेंस लेने के लिए आपके अगेंस्ट you know झूठे डॉक्यूमेंट्स प्रेजेंट कर दिए कि वो बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं है, बल्कि आपके पास उनकी you know job का ऑफर लेटर पड़ा हुआ है, उनकी सैलरी स्लिप पड़ी हुई है, उनकी कंपनी की डिटेल पड़ी हुई है, और या वो कोई बिजनेस कर रही है तो आपने उनसे कोई सामान खरीदवा रखा है किसी नोन के थ्रू और उसकी रिसिप्ट लगा रहे हैं आप, तो क्लियरिफाई हो जाएगा कि that she is working और वो कोर्ट में झूठ बोल रही है, रॉन्ग एफिडेविट प्रेजेंट कर रही है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, कोर्ट में आप उनके खिलाफ 340 CrPC की कार्रवाई इनिशिएट कर सकते हैं। अब देखिए, इसको करना तभी है जब तक कि आपके पास सॉलिड प्रूफ हो। अगर आपके पास सॉलिड प्रूफ इस चीज़ के नहीं है तो आपको बिल्कुल भी 340 CrPC की कार्रवाई किसी कंडीशन में नहीं करनी चाहिए, वरना आपके लेने के देने पड़ जाएंगे क्योंकि आपके पत्ते खुल जाएंगे। ये तभी करिए जब आपके पास क्लियर कट एविडेंसेस हो, क्लियर कट सबूत हो। अब जैसे मान लीजिए आपकी वाइफ ने कहा कि उसने कभी भी पहले नौकरी नहीं करी है, उसके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, ठीक है, लेकिन आपके पास उसका ऑफर लेटर है या उसके पास आपके पास उसकी सैलरी स्लिप है, आप कोर्ट में लगा देते हो, तो इससे साबित हो जाएगा कि उसने झूठ बोला हुआ एफिडेविट पर और वो पहले से वर्किंग रही है, उसके पास वर्क एक्सपीरियंस है, लेकिन उसने आपसे मेंटेनेंस क्लेम करने के लिए झूठ बोला। तब यहाँ पर ये सॉलिड प्रूफ होगा, जब आपके पास ये डॉक्यूमेंट होगा तब यहाँ पर आपके पास आधार होगा कि आप उसके अगेंस्ट 340 CrPC की कार्रवाई करें। जैसा कि मैंने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के लिए बताया कि उसने अपने आप को नो ग्रेजुएट दिखाया, बल्कि वो एमबीए थी, ताकि वो मेंटेनेंस आपसे ले सके। तो इस कंडीशन में भी आप उसके अगेंस्ट 340 CrPC की कार्रवाई कर सकते हैं। ये सारे के सारे सॉलिड प्रूफ होंगे। जब आपके पास सॉलिड प्रूफ हो तब आप वेट ना करिए, डायरेक्ट कार्रवाई करिए। अगर प्रूफ नहीं है तो बिल्कुल ना करिए, वरना आपके ऊपर उल्टा वो डिफेमेशन और दुनिया भर के केसेस कर देंगे जिसकी आप कोई गिनती नहीं कर सकते हैं। तो ये कार्रवाई कभी होगी पत्नी के अगेंस्ट जब वो इनकम एफिडेविट झूठे दे रही हो, पति के लिए झूठ झूठ लिख रही हो, घर परिवार वालों के लिए झूठ लिख रही हो, वर्किंग हो, अपनी इनकम छुपा रही हो, बैंक डिटेल्स छुपा रही हो, जॉब प्रोफाइल छुपा रही हो, सैलरी स्लिप छुपा रही हो, तब उस कंडीशन में आप अपनी पत्नी के अगेंस्ट 340 CrPC की कार्रवाई कर सकते हैं। वरना 340 CrPC की कार्रवाई करना उतना भी इजी नहीं होता जितना आप लोग जनरली सोचते हैं। तो 340 CrPC चाहे वाइफ हो चाहे कोई व्यक्ति जो भी झूठे एफिडेविट, इनकम प्रूफ, डॉक्यूमेंट्स देता है कोर्ट में, कोर्ट को गुमराह करता है जिससे सामने वाली पार्टी को सजा हो जाए या उसका व्यक्तिगत लाभ हो जाए, तो इस कंडीशन में आप उस व्यक्ति के विरुद्ध 340 CrPC की कार्रवाई कर सकते हैं। उम्मीद है जानकारी आपको समझ में आई होगी, पसंद आई होगी। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है, समझ में आई, तो डेफिनेटली आप लोग चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करेंगे। साथ ही साथ एक हम्बल रिक्वेस्ट और है, अगर अभी तक आप लोगों ने मुझे Facebook, Instagram, Twitter पर फॉलो नहीं किया तो वहाँ फॉलो करिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। थैंक यू सो मच, जय हिंद।